Welcome friends, आज हम लोग जानेंगे प्रधानमंत्री आवास योजना में किस तरह से आप अपना नाम चेक करेंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं, प्रधानमंत्री आवास योजना का नया लिस्ट जारी हो चुका है। तो चलिए जानते हैं किस तरह से प्रधानमंत्री आवास योजना में आप अपना नाम चेक करेंगे। गूगल का सर्च बार में आपको टाइप करना है pmayg.nic.in type करके सर्च करते हैं आपके स्क्रीन पर दिखाएगा pmayg.nic.in। आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही इस तरह के आपके स्क्रीन पर आ जाएगा। देख सकते हैं ministry of rural development, government of India, Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin यहाँ दिखा रहा है। देखिए, देख सकते हैं ये प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण का ऑफिशियल वेबसाइट है। अब आपको करना क्या है दोस्तों, देखिए ऊपर में मेनू दिया हुआ है, वहाँ पर देखिए आवास सॉफ्ट, ये जो सेकेंड ऑप्शन है उस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही देखिए यहाँ पर आपको यहाँ दिखाएगा रिपोर्ट, आपको रिपोर्ट पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही इस तरह का आपके स्क्रीन पर आ जाता है। देखिए फिजिकल प्रोसेस रिपोर्ट, इस तरह का फाइनेंशियल प्रोसेस रिपोर्ट, इस तरह से आप नीचे की तरफ आइए। नीचे की तरफ आते ही देखिए लास्ट जो ऑप्शन आपको दिखाई पड़ा सोशल ऑडिट रिपोर्ट्स, अगर उसका नीचे देखिए दिया है beneficiary details for verification. Beneficiary details for verification पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही इस तरह के आपके पास आ जाता है एम आई एस रिपोर्ट। आपको यहाँ से आप अपना सेलेक्ट करना है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप अपना राज्य को सेलेक्ट कर लीजिए, जिस राज्य में रहते हैं उस राज्य को आप सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर सेलेक्ट करने के बाद देखिए इस तरह का मैं एक रैंडमली राज्य सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद फिर यहाँ सेलेक्ट कीजिए, फिर आप जहाँ रहते हैं इस तरह के आप सेलेक्ट करते रहना है आपको। देखिए उस राज्य में किस गांव में रहते हैं, ये सारे कौन सा पंचायत में है, ये सारे चीज़ आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना पड़ेगा। इस तरह से आपको प्रोसेस करते रहना है। देखिए यहाँ सेलेक्ट पर फिर क्लिक कर, क्लिक करता हूँ। क्लिक करते हैं यहाँ पर ईयर दिखा रहा है रिपोर्ट का 2010 से आपका रिपोर्ट चेक कर सकते हैं। नीचे की तरफ देखिए 2022-23 दिया है, मैं 2022-23 का रिपोर्ट देखना चाहता हूँ, तो इस पर क्लिक किया 2022-23 पर। उसके बाद आपको देखिए यहाँ पर फिर क्लिक करना है सेलेक्ट। सेलेक्ट पर क्लिक करते हैं देखिए यहाँ दिखा रहा है प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण। हमें प्रधानमंत्री आवास योजना में अपना नाम चेक करना है, तो प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण पर मैं क्लिक किया। क्लिक करते ही इस तरह के देखिएगा नीचे में आपके पास एक सम्स आ जाता है, इसको आपको सॉल्व करना है। द आंसर इज क्या होगा, चौरानवे में से चालीस गया, आपका आंसर क्या होगा ये यहाँ पर लिखना है। मैं यहाँ पर आंसर लिख देता हूँ। देखिए यहाँ पर क्लिक करते हैं इस तरह का आता है। मैं यहाँ पर आंसर लिख के उसके बाद सबमिट पर क्लिक करता हूँ। सबमिट पर क्लिक करते ही आपके पास रिपोर्ट आ जाएगा।
सबमिट पर क्लिक करते हैं, इस तरह का आपके स्क्रीन पर आ जाएगा। देख सकते हैं आप यहाँ पर डाउनलोड एक्सेल, डाउनलोड पीडीएफ, यहाँ पर देखिए serial number, beneficiary name, scheme name, ये सारे चीज़ का इन्फॉर्मेशन आ जाता है। यहाँ से आप डाउनलोड पीडीएफ करके देख सकते हैं। डाउनलोड पीडीएफ पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करते ही देखिएगा ये आपका डाउनलोड हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ डाउनलोड हो रहा है। डाउनलोड होने के बाद आप यहाँ से खोल के देख लीजिए आपका नाम लिस्ट में है या नहीं है। देखिए यहाँ पर दिखा रहा है क्या क्या आपके पास आ जाता है। Beneficiary, father's name, scheme name, देखिए प्रधानमंत्री आवास योजना, देखिए ईयर, फाइनेंशियल ईयर दिखा रहा है, प्रायोरिटी कैटेगरी दिखा रहा है, BPL category, NREGA job card है तो वो दिखाएगा। ये सेंशन कब हुआ है, सेंशन नंबर देखिए, सेंशन डेट, कितना रुपया सेंशन हुआ है, अमाउंट रिलीज कितना रुपया हो गया है, लास्ट अमाउंट ट्रांसफ़र कब हुआ है, इंस्पेक्शन डेट, सारे चीज़ का इंफॉर्मेशन आप यहाँ से देख सकते हैं। आज हम लोगों ने जाने किस तरह से प्रधानमंत्री आवास योजना में अपना नाम चेक किया जाता है। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं इस तरह का वीडियो आप लोगों के पास लेकर आते रहता हूँ। Thank you for watching this video.